Rajasthan में लोकसभा चुनाव से पहले एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को मोदी की गारंटी वाला दांव चला। पीएम मोदी ने यहां 17,000 करोड़ रुपए की लागत वाली विकास परियोजनाओं के लोकार्पण, उद्घाटन और शिलान्यास कार्यक्रम को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने राजस्थान के 200 विधानसभा क्षेत्र से जुड़े लाभार्थियों को वर्चुअली संबोधित किया। अपने संबोधन में पीएम मोदी ने विकास परियोजनाओं की सौगात देते हुए प्रदेशवासियों को बधाई दी। इस अवसर पर उन्होंने आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर भी जनता से सीधा संवाद करने की कोशिश की। उन्होंने भाजपा की केंद्र और राजस्थान में डबल इंजन सरकार के काम का जिक्र किया और विकसित भारत विकसित राजस्थान के नारे के साथ मोदी की गारंटी का हवाला भी दिया। पीएम मोदी ने कहा कि लोग कहते हैं कि मोदी की गारंटी यानी कि गारंटी पूरे होने की गारंटी। उन्होंने ये भी कहा कि लोग ये कह रहे हैं अब की बार NDA 400 पार। पीएम मोदी ने कहा कि आप सभी ने मोदी की गारंटी पर विश्वास किया, आप सभी ने डबल इंजन की सरकार बनाई और आप देखिए राजस्थान में डबल इंजन की सरकार ने कितने तेजी से काम करना शुरू कर दिया है। आज राजस्थान के विकास के लिए करीब 1700 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट का शिलान्यास और लोकार्पण हुआ है। रेल, रोड, सौर ऊर्जा, पानी और एलपीजी जैसे विकास कार्यक्रमों से जुड़ी परियोजनाएं राजस्थान के हजारों युवाओं को रोजगार देने वाली हैं। मैं इन प्रोजेक्ट के लिए राजस्थान के सभी साथियों को बधाई देना चाहता हूं। इसके साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने अपने संबोधन में कांग्रेस पर भी जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के साथ एक समस्या ये है कि वो दूरगामी सोच के साथ सकारात्मक नीतियां नहीं बना सकती। कांग्रेस ना भविष्य को भांप सकती है और न ही भविष्य के लिए उसके पास कोई रोड मैप है। कांग्रेस की इसी सोच की वजह से भारत अपनी बिजली व्यवस्था को लेकर बदनाम रहता था। कांग्रेस के दौर में बिजली की कमी के कारण पूरे देश में कई घंटे तक अंधेरा हो जाता था।
साथियों, जब मोदी आपको दी गई ऐसी गारंटियां पूरी करती है तो कुछ लोगों की नींद उड़ जाती है। आप कांग्रेस की स्थिति देख रहे हैं। आपने हाल में ही कांग्रेस को सबक सिखाया है, लेकिन ये मानते ही नहीं। आज भी इनका एक ही एजेंडा है, मोदी को गाली दो। जो भी मोदी को जितनी ज्यादा गाली दे सकता है उसे कांग्रेस उतना ही जोर से गले लगाती है। ये विकसित भारत का नाम तक नहीं लेते, क्योंकि मोदी इसके लिए काम कर रहा है। ये मेड इन इंडिया से बचते हैं क्योंकि मोदी इसे बढ़ावा देता है। ये वोकल फॉर लोकल नहीं बोलते क्योंकि मोदी इसके लिए आग्रह करता है। जब भारत 5वें नंबर की आर्थिक ताकत बनता है तो पूरे देश को खुशी होती है।
लेकिन कांग्रेस के लोगों को खुशी नहीं होती जब मोदी कहता है कि अगले कार्यकाल में भारत दुनिया की तीसरे नंबर की ताकत बनेगा, तब भी पूरा देश आत्मविश्वास से भर जाता है। लेकिन कांग्रेस के लोग इसमें भी निराशा ढूंढते हैं। मोदी कुछ भी करे, मोदी कुछ भी करे, ये उसका उल्टा कहेंगे, उल्टा करेंगे, चाहे इसमें देश का भारी नुकसान ही क्यों न हो।